तो अगर आप एक Realme Narzo 30 या Infinix Note 10 या Infinix Note 10 Pro ये इस टाइप के जो स्मार्टफॉन से ये दोनों ही स्मार्टफॉन से अगर आप लेने का सोच रहे हो या तो आप लेना चाहते हो लेकिन आप ये दोनों ही स्मार्टफॉन के बैटरी के पैसिटी के बावले बिल्कुल भी अवेर नहीं हो कि ये दोनों ही स्मार्टफॉन रियल में Narzo 30 और Infinix Note 10 एक्जाक्ली बैटरी के मावल में किता पावरफुल है और कितने आवस्त का बैटरी बैक अप दे सकती है तो इन डाट केस आपका डाउट यहाँ पर क्लियर होने होला स्पेशली में इस रियल में Narzo 30 और Infinix Note 10 का एक बैटरी ड्रें टेस्ट टॉपिक कवर करूँगा जिसमें मैं यह दोनों ही स्मार्टफॉन को प्योरली 100% से 0% तक बैटरी ड्रें टेस्ट का टॉपिक स्पेशली इसमें इसमें कंटीन करूँगा बैटरी ड्रें टेस्ट के लिए इसमें मैं 4K वीडियो को प्ले को अगर आप आप नॉर्मली वीडियो को प्ले करते हैं अल्ली और वीडियो को तो ऐसे में आपको कितने आवस्त का बैक्टरी पैकप दे सकती है तो अगर आप ये चीज़ अगर आप संबल लोगे ता आप बाकी चीजों में आप एनलाइस कर पाऊगे कि अगर वीडियो प्ले में इतना बैटरी ड्रीन होता है तो गेम प्ले में कितना होगा नॉर्मल यूसज में कितना होगा बाकी चीजों में आप इसली एनलाइस कर पाऊगे तो अभी रियल में आरजो 30 और इन्फिनिक्स नोट 10 दोनों का बैटरी अभी प्यॉरली प्यॉरली हंड्रेट परसेंट है दोने ही स्माटफोन का तो यहां पर में जलाइस शो करें देता हूँ तो अभी इस रियल में आरजो 30 यहां पर टॉप साइट में बैटरी पूरा हंड्रेट परसेंट है राइट नाओ रियल में आरजो 30 का भी बैटरी पूरा का पूरा हंड्रेट परसेंट है तो अभी दोनों ही smart phones को मैं पुरा hundred percent से इसका battery डेंटेस्स करूँगा और इसमें मैं 4K वीडियो को play करूँगा तो अभी दोनों ही smart phones में same 4K videos है and let's me इसका resolution highest कर लेता हूँ तो इसका resolution जो set करूँगा वो है 2160 pixels and infinix note 10 का जो highest resolution है Infinix Note 10 में आपको ज़्यादा resolution नहीं बिलता है यहाँ पर high, इसका video resolution कम है as compared to Real Minarzo 30 के compare में तो जो highest resolution यहाँ पर है Infinix Note 10 में, it's 1440 pixels तो मैं यही resolution यहाँ पर भी set करूँगा तो अभी दोने smart phones में same 4K video प्ले हो रहा है तो इसका भी मैं same कर लेता हूँ 1440 because उसका भी उतना ही है so यहाँ पर purely difference लेंगे and यहाँ पर मैं track activity के लिए timer भी यहाँ पर start करूगा जिससे कि इसे track करने में easy पड़ेगा so top site में है Infinix Note 10 and down site में है Realme Narzo 30 Infinix Note 10 का battery capacity है 5000 mAh battery और Realme Narzo 30 का battery capacity है 5000 mAh battery दोने smart phones का 5000 mAh का battery capacity है so let's start so 8 hours complete हो चुके हैं so 8 hours complete हो चुके हैं video play हो रहा है non-stop 8 घंटे में mornings है so check करते कि इस 8 hours के difference में Infinix Note 10 and Realme Narzo 30 यह 100 से कितना percent drain हो है तो first Infinix Note 10 so Infinix Note 10 का जो current battery status है it's 52% तो पहले में timer stop कर लेता हूँ and Realme Narzo 30 का है 54% तो ज्यादा battery drain हुआ है Infinix Note 10 का तो ज्यादा जो battery drain हुआ है वो Infinix Note 10 का हुआ है और Realme Narzo 30 का 54% है but still दोनों ही devices almost same line पर ही है खली 2% का difference है तो अभी मैं 4K वीडियो continue करूँगा and check करते हैं कि दोनों स्मार्टफोन पुरा 0% होने के लिए और कितना hours consume करती है तो फिर से मैं 4K वीडियो continue करता हूँ and फिर से तमर्स तर्टब तो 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 तोटली 6 hours 30 minutes complete हो चुके है and Infinix Note 10 ने ended up notification दे दिया your device will shut down in 30 seconds please connect your charger तो Infinix Note 10 का charger charging पहले complete हुआ as compared to Realme Narzo 30 और यहाँ पर Realme Narzo 30 का charging percentage है वो अभी भी थोड़ा 2-3% बाकी है तो Infinix Note 10 पूरा का पूरा device shut down हो चुका है 100 to 0% इसका battery complete हो चुका है and Realme Narzo 30 तो Realme Narzo 30 का last का 3% remain है तो ओवरली दोनों ही डिवाइसे यानि कि Infinix Note 10 and Realme Narzo 30 अल्मोस्ट 100 to 0% battery drain होने के लिए 14 hours 37 minutes का time इन्होंने consume कर लिया अब यहाँ पर यह 15 hours के उपर भी जाता था डिपेंड करता है मोबल की brightness कितनी होती है यहाँ पर मेरे cases में जो brightness मैंने रखा था on average 40% का brightness दोनों ही devices में मैंने रखा था depend upon the lighting condition लेकिन average 40% का brightness था तो 14 hours के brightness capacity में 14 hours 37 minutes का backup मिल गया दोने smartphone में लेकिन Infinix Note 10 पहले drain हो गया as compared to Realme Narzo 30 the reason is that because Infinix Note 10 का जो video resolution वाला जो option है वो कम है as compared to Realme Narzo 30 इसलिए Infinix Note 10 में में थोड़ा ज़्यादा brightness रखता था तो इसलिए Infinix Note 10 का जो बैटरी जल्दी drain हो है as compared to Realme Narzo 30 लेकिन दोनों ही devices almost same है दोने devices ने बैटरी capacity के माबल में same ही time consume किया बस Realme Narzo 30 का last का 2% remain है और इन्फिनिक्स Note 10 का last का 1% जो भी charging complete होन के बद मैंने start किया तो overall ही अगर मैं exact कहूँ तो Infinix Note 10 and Realme Narzo 30 दोनों ही devices में आपको 15 hours का backup मिल जाएगा बैटरी का अगर आप only 4K वीडियो है तो वीडियो प्ले करते है यह तो मैंने highest resolution वाला वीडियो प्ले किया था 4K इसलिए battery 15 hours का मुझे दिया अगर आप इसे कम resolution वाला वीडियो प्ले करते है let's say example 1080p या 720p तो ऐसे में आपको battery backup और जादा मिलेगा even 16 hours तका battery backup आपको easily बिल जाएगा अगर आप 1080p या 720p आप प्ले करेंगे जितना कम वीडियो का quality होगा उतना थोड़ा जादा ही बैटरी का backup बिलेगा तो यह highest 4K resolution वाला वीडियो प्ले था इसलिए battery जितना जादा बैटरी वीडियो का quality होगा उतना जादा फासली battery drain होता है तो यही एक normal सा rule होता है that's it all about तो overly यह था Infinix Note 10 and Real Minarzo 30 दोने smartphones आपको exactly 15 hours तका battery backup दे सकती है I hope you like this information Thank you